नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं व्यू टैब के सभी ब्लॉक्स के बारे में। इसमें एक एक करके हम सभी ऑप्शंस को कवर करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर पांच ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा read mode का। अब इसका उपयोग किस तरीके से किया जाता है, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर कुछ पैराग्राफ्स को इंसर्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर 25 पैराग्राफ को इंसर्ट कर लिया। इंसर्ट करने के बाद हम आ जाते हैं वापस से फर्स्ट पेज पर और यहाँ पर इसके हेडर पर हम पेज नंबर सेट कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको इसके हेडर टॉप पर जाकर के डबल क्लिक करना होगा। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपके लेफ्ट साइड में पेज नंबर का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आपको टॉप ऑफ पेज को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पे कोई भी फॉर्मेट आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हम चाहते हैं कि हमारा जो पेज नंबर है वो यहाँ पर हमें सेंटर में दिखाई दे, तो यहाँ पर हम इस वाले फॉर्मेट को सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने पेज नंबर दिखाई दे जाएगा। नीचे की तरफ अगर हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर हमें पेज नंबर दो दिखाई दे रहा है और ऊपर की तरफ अगर हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे पेज नंबर वन आपको दिखाई दे रहा है। अब हम बात करते हैं व्यू टैब के इन सभी ऑप्शंस के बारे में। अब सबसे पहले आप देखेंगे हमारा जो पहला ऑप्शन है वो है read mode. Read mode पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा जो पैराग्राफ था वो आपको यहाँ पर रीडिंग मोड में दिखाई दे रहा है, यानी आप बहुत आसान तरीके से इसको रीड कर सकते हैं। यहाँ पर आप चाहें तो यहाँ पर राइट साइड में जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर पेज नंबर चेंज हो जाएगा और आप देख सकते हैं आप एक साथ यहाँ पर दो पेजेस को आसानी से रीड कर पाएंगे। और इसके अलावा अगर आप पीछे जाना चाहें तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको एक बटन दिखाई देगा, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से वापस से आप अपने पिछले पेज नंबर पर जंप कर जाएंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर जो हमने पेज नंबर लगाया था वो आपको यहाँ पर दिखाई नहीं देगा। इसके अलावा अगर आप पेज नंबर यहाँ पर चेंज करना चाहते हैं तो आप अपने माउस के स्क्रॉल को जैसे यहाँ पर घुमाएंगे तो आप देख सकते हैं आपका पेज यहाँ पर अपने आप मूव होता चला जाएगा। अब इसके बाद हम इसे स्कैप करके वापस से अपने उसी डॉक्यूमेंट पर पहुंच जाते हैं। इस ऑप्शन का यूज़ आपको समझ में आ गया होगा। इस ऑप्शन का यूज़ किया जाता है किसी भी बड़े डॉक्यूमेंट को आसानी से रीड करने के लिए। इसके बाद दूसरा जो ऑप्शन है आप देखेंगे हमारा जो दूसरा ऑप्शन है वो है यहाँ पर print layout. Print layout का यूज़ किया जाता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट को देख सकते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट प्रिंट होने के बाद कैसा आपको दिखाई देगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मार्जिन्स दिखाई दे रहे हैं और आपका जो डॉक्यूमेंट जैसा आपको दिखाई दे रहा है ऐसा ही आपका प्रिंट होगा। हम इसको कंट्रोल एफ टू की मदद से प्रिंट प्रीव्यू में भी देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके चारों तरफ का जो मार्जिन है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है और आपका डॉक्यूमेंट बिल्कुल इसी तरीके से प्रिंट होने वाला है। तो दोस्तों इन दोनों का मतलब आपको समझ में आ गया होगा।
इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर web layout की। अगर आप web layout पेज पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर आप देखेंगे web layout के व्यू में दिखाई देगा। अब web layout का जो पेज होता है यानी इंटरनेट का जो पेज होता है वो काफ़ी बड़ा होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप यहाँ से अपने पेज को zoom और zoom आउट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस व्यू के अंदर भी आप अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पर रीड कर पाएंगे, बट यहाँ पर आपको कोई भी पेज नंबर दिखाई नहीं देगा। जैसा कि आपको print layout में दिखाई दे रहा था पेज नंबर, उसी तरीके से यहाँ पर भी कोई पेज नंबर दिखाई आपको नहीं देगा। यानी इस व्यू का यूज़ आप अपने बहुत बड़े डॉक्यूमेंट को एक ही पेज पर रीड करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं अगले व्यू की। अब यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारा अगला व्यू है वो है outline. अब हम अपने इस डॉक्यूमेंट को outline व्यू में कन्वर्ट करेंगे, तो इसके लिए हम outline वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हमने outline व्यू को यहाँ पर सेलेक्ट किया, उसके बाद आप देखेंगे आउटलाइनिंग के नाम से एक नया ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। अब इसमें आप देखेंगे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, तो हम एक एक करके इन सभी ऑप्शंस को समझते हैं। जैसे मान लीजिए हम सबसे पहले पैराग्राफ वन को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर बॉडी प्लस लेवल्स दिखाई देंगे। इसमें से आप अपने डॉक्यूमेंट को किसी भी लेवल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से हम सबसे पहले पैराग्राफ वन को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक एरो दिखाई देगा। इस एरो की की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट को लेवल में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर इसे क्लिक करते हैं तो क्लिक करते ही आप देखेंगे हमारा जो डॉक्यूमेंट था वो यहाँ से एक हेडिंग में कन्वर्ट हो चुका है। इसके अलावा यहाँ पर आपको दिखाई देगा शो टेक्स्ट फॉर्मेटिंग का एक ऑप्शन। अगर आप इस पे से टिक हटा देते हैं तो आप देखेंगे इसके ऊपर जो भी फॉर्मेट था वो यहाँ से हट जाएगा। और इसके अलावा जैसे मान लीजिए हम यहाँ से एक पैराग्राफ को छोड़ करके यहाँ से दूसरे वाले पैराग्राफ को सेलेक्ट करते हैं और इसके बाद हम वापस से यहाँ पर क्लिक करके इसे लेवल थ्री में कन्वर्ट कर देते हैं। अगर आप यहाँ पर बैक एरो को यूज करेंगे तो आप देखेंगे ये हमारे डॉक्यूमेंट को लेफ्ट साइड में मूव करेगा। और इसी तरीके से अगर हम इसे और भी मूव करना चाहते हैं तो यहाँ से आप क्लिक करके इसे और ज़्यादा मूव कर सकते हैं। डबल एरो की मदद से आप इसको वापस से वैसा ही बना सकते हैं जैसा ये पहले था। तो फिलहाल हम इसे लेवल में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर इसे सिंगल एरो पर क्लिक करेंगे। तो आप देखेंगे हमारे दोनों के दोनों डॉक्यूमेंट्स आपके लेवल में कन्वर्ट हो चुके हैं। पहला वाला डॉक्यूमेंट आप देखेंगे लेवल टू है और दूसरा वाला डॉक्यूमेंट हमारा लेवल थ्री है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं शो लेवल्स का एक ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इस पर आप क्लिक करके जिस भी लेवल को देखना चाहते हैं उस लेवल को जैसे यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे केवल वही लेवल आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लेवल टू को हमने सेलेक्ट किया तो लेवल टू का आपको यहाँ पर व्यू दिखाई दे रहा है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर लेवल थ्री को सेलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लेवल थ्री भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके अलावा हम यहाँ से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करते हैं। प्लस आइकन पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो इस लेवल के अंदर जितना भी हमारा मैटर छुपा हुआ था, यानी जितना भी मैटर हमारा कंप्रेस था, वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर पहले वाले लेवल को सेलेक्ट करके जैसे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर भी हमने जो भी अपना डॉक्यूमेंट कंप्रेस किया था वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा।
या फिर आप इसे माइनस करके वापस से कंप्रेस कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे अभी ओपन रहने देते हैं और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर डाउन और अप का एक ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप किसी लेवल को डाउन या अप करना चाहते हैं तो उस लेवल पर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ से डाउन वाले बटन को जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका वो लेवल नीचे की तरफ जाता चला जाएगा। इसके अलावा अगर आप इसे ऊपर ले जाना चाहते हैं तो इस एरो की मदद से आप इसे वापस से ऊपर सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने लेवल्स को यहाँ पर ऊपर या नीचे सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर इस ऑप्शन को मैं पहले ही बता चुका हूँ, उस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो भी डॉक्यूमेंट था वो यहाँ पर कलर फॉर्मेट में आपको यहाँ पे दिखाई देगा। इसके नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा शो फर्स्ट लाइन ओनली का। अब इसका क्या यूज है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो पैराग्राफ है यहाँ पर पूरा का पूरा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मगर आप चाहते हैं कि आपका जो पैराग्राफ है उस पैराग्राफ का केवल फर्स्ट लाइन ही आपको दिखाई दे, तो उस सिचुएशन में आप इस वाले चेकबॉक्स पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस वाले चेकबॉक्स पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इन सभी डॉक्यूमेंट्स में जो इसकी फर्स्ट लाइन यानी पैराग्राफ की जो फर्स्ट लाइन है केवल वही आपको दिखाई देगी, इसके अलावा कोई भी और वर्ड आपको यहाँ पे दिखाई नहीं देगा। इस चेकमार्क को जैसे आप हटा देंगे तो वापस से आपको पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। दोस्तों इस तरीके से इन सभी लेवल्स का, इन सभी ऑप्शंस का आप यहाँ पर आसानी से यूज कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर शो डॉक्यूमेंट्स की। यहाँ पर शो डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफी सारे ऑप्शंस और ओपन हो जाएंगे। इसके बाद आप यहाँ पर एक ऑप्शन देखेंगे इंसर्ट का, यानी इंसर्ट वाले बटन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसके अंदर आप कोई सब डॉक्यूमेंट को इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम चाहते हैं कि इस डॉक्यूमेंट के अलावा हमारी कोई और भी फाइल है जिसको हम अपने इस डॉक्यूमेंट में इंसर्ट करना चाहते हैं, तो उस सिचुएशन में आप इंसर्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ से इंसर्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद जहां पर भी हमारी फाइल है हम यहाँ से उस फाइल को सेलेक्ट करेंगे। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ से माइक्रोसॉफ्ट वाली फाइल को सेलेक्ट किया और यहाँ से हमने ओपन पर क्लिक कर दिया। जैसे हम इसे ओपन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो भी डॉक्यूमेंट था उसके अंदर माइक्रोसॉफ्ट की जो हमारी दूसरी ms word की फाइल थी वो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगी। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर कोलैप्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसे ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ये हमें सेव एज के लिए मूव कर देगा, यानी आप अपनी फाइल को यहाँ पर, आपसे बोला जाएगा कि आप अपनी फाइल को यहाँ पर सेव कर दीजिए। तो फिलहाल हम अभी इसे सेव नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ से बैक बटन पर क्लिक करते ही वापस से इसी डॉक्यूमेंट पर जंप कर जाएंगे। अब आप देखेंगे वो डॉक्यूमेंट हमारा यहाँ पर हाइड हो चुका है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक लिंक, यानी इस लिंक को अगर आप ओपन करना चाहते हैं यानी उस डॉक्यूमेंट को वापस से आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक्सपेंड सब डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना होगा। जैसे आप एक्सपेंड सब डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। और उसके बाद वापस से कोलैप्स को आप ऑफ करेंगे तो वापस से आपका जो डॉक्यूमेंट है वो एक लिंक में जनरेट हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप इसे लॉक डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे तो आपका ये डॉक्यूमेंट यहाँ पर लॉक कर दिया जाएगा।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो डॉक्यूमेंट था वो यहाँ पर लॉक हो चुका है। और वापस से अगर आप इसे एक्सपेंड करेंगे तो वापस से हमारा डॉक्यूमेंट एक्सपेंड हो जाएगा। और इसके बाद अगर आप शो डॉक्यूमेंट पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपके ऑप्शन यहाँ पर थे वो सारे के सारे ऑप्शन यहाँ पर हाइड हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप आउटलाइनिंग ऑप्शन का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। फिलहाल हम इसे क्लोज आउटलाइनिंग व्यू को यहाँ पर क्लिक करेंगे ताकि हमारा जो डॉक्यूमेंट था वो यहाँ से क्लोज हो जाएगा। अब इसके बाद आप देखेंगे view tab में हमारा सबसे लास्ट ऑप्शन आपको दिखाई देगा draft का। तो इस व्यू में आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर draft फॉर्मेट में आपको दिखाई देगा, यानी यहाँ पर आप किसी भी हेडिंग्स का यहाँ पर या किसी भी outline का यहाँ पर आप यूज़ नहीं कर सकते हैं और ना ही पेज नंबर आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। अब आप अपने इस डॉक्यूमेंट को आसानी से रीड कर पाएंगे। ये भी डॉक्यूमेंट आपका read mode के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इस तरीके से आप ms word के व्यूज़ के सभी ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। पिछली वीडियो में हमने आपको व्यूज़ के सभी ऑप्शंस के बारे में बताया था और इस वीडियो में हम यहाँ पर immersive reader के बारे में जानने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ पैराग्राफ्स को इंसर्ट कर लेते हैं। जैसे हमने यहाँ पर टाइप किया is equal to R A N D rand command डाल करके हमने यहाँ पर पैराग्राफ इंसर्ट कर लिया। पैराग्राफ इंसर्ट होने के बाद हम यहाँ पर view tab के immersive reader पर क्लिक करेंगे। दोस्तों, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा कॉलम विथ का। कॉलम विथ पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको चार अलग-अलग ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा वेरी नैरो का। अगर आप वेरी नैरो पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो डॉक्यूमेंट होगा वो काफ़ी छोटा होकर के आपको दिखाई देगा, यानी इसकी जो विथ होगी वो काफ़ी कम हो जाएगी और इसके बाद आप इसे यहाँ पर रीड कर पाएंगे। इसके बाद अगर हम इसके दूसरे ऑप्शन की बात करें नैरो की, तो अगर आप नैरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं इसकी विथ थोड़ी सी और बढ़ जाएगी। इसी तरीके से जो हमारा तीसरा ऑप्शन है मॉडरेट, मॉडरेट पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसकी विथ और भी इंक्रीज हो जाएगी। इसी तरीके से सबसे लास्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें वाइट की, तो इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे ये वाइडली काफ़ी ज़्यादा इसकी कॉलम की विथ को इंक्रीज कर देगा। तो आप अपनी सुविधा अनुसार इसमें से किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट करके इसे आसानी से रीड कर पाएंगे। इसके बाद अगर हम बात करते हैं सेकंड ऑप्शन की, तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो सेकंड ऑप्शन है वो है पेज कलर। पेज कलर पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला ऑप्शन है नन, जिसमें बाय डिफॉल्ट ये नन रहता है। और अगर आप यहाँ पर सेकंड ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे यानी सीपिया का, तो इससे होगा क्या, इसके बैकग्राउंड का जो कलर होगा वो हल्का सा येलो में आपको दिखाई देगा। इसी तरीके से अगर यहाँ पर तीसरा ऑप्शन यूज करते हैं आप इनवर्स का, तो इसका जो बैकग्राउंड होगा वो आप देख सकते हैं ब्लैक कलर में आपके सामने यहाँ पर दिखाई देगा। और इसके बाद अगर हम यहाँ पर अगले ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइन फोकस का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन नन है।
इसको छोड़ते हुए जैसे हम यहाँ पर वन लाइन पर क्लिक करेंगे तो जहाँ पर भी आपका कर्सर होगा केवल उसी लाइन पर यहाँ पर फोकस दिखाई देगा। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर सेकंड पैराग्राफ के पहली लाइन पर क्लिक करते हैं और उसके बाद लाइन फोकस पे जाकर के यहाँ पर वन लाइन पर क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड पैराग्राफ का जो पहली वाली लाइन है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर फोकसली आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके राइट साइड में आप देखेंगे आपको यहाँ पर एरो दिखाई देगा, जिसकी मदद से आप इसकी लाइन को यहाँ पर चेंज कर पाएंगे। यहाँ से आप इसे ऊपर कर सकते हैं और यहाँ से आप इसे नीचे क्लिक करके जा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने माउस से स्क्रॉल बटन को घुमाएंगे तो आप देख सकते हैं ये एक एक करके आपको एक एक लाइन रीड करने के लिए रिप्रेजेंट कर रहा है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर लाइन फोकस में जाकर के थ्री लाइन को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने तीन लाइन पर फोकस होगा और आप आसानी से तीन तीन लाइन को रीड कर पाएंगे। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर फाइव लाइन्स पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आप एक साथ फाइव लाइन्स को यहाँ पर आसानी से रीड कर पाएंगे। इसके बाद हम अगले ऑप्शन की अगर यहाँ पर बात करें तो वो है टेक्स्ट स्पेसिंग। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं आपका जो भी वर्ड होगा उसके बीच में काफी ज्यादा स्पेस आपको दिखाई देने वाला है, जिससे आप आसानी से एक एक स्पेलिंग को रीड कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप अगले ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको देखेंगे अगला जो ऑप्शन है वो है सिलेबल्स का। सिलेबस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो पैराग्राफ होगा वो एक वर्ड्स में डिवाइड हो जाएगा। यानी कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पर तीन अक्षर हैं, डी ओ सी, यू और एम ई एन टी मेंट, यानी डॉक्यूमेंट। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं आपका जो भी मैटर होगा यानी जो भी आपका पैराग्राफ होगा वो अक्षरों में डिवाइड हो जाएगा, यानी कि सिलेबस में डिवाइड हो जाएगा। इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रोवाइड्स हमारा दो अक्षरों में डिवाइड हो रखा है, प्रो और वाइड्स। इस पर अगर आप वापस से क्लिक करेंगे तो आपका डॉक्यूमेंट वापस से वैसा हो जाएगा जैसा ये पहले था। इसके अलावा अगर आप इसे लिसनिंग करना चाहते हैं तो अगला ऑप्शन आपके काम का है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप देखेंगे जो अगला ऑप्शन है हमारा वो है रीड अलाउड का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक बटन दिखाई देगा और इस पर जैसे आप प्ले वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो ये आपको रीड करके बताएगा।
For example, you can add a matching color.
तो इस दोस्तों इस तरीके से आप इसे रीड भी करवा सकते हैं और आपको ये रीड करके सुनाएगा। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर क्लिक करके आपको दिखाते हैं,
Themes and styles also help.
इसे पॉज करना चाहें आप यहाँ से पॉज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे आपको साउंड्स की काफी सारी सेटिंग्स भी दिखाई देंगी। इस पर आप क्लिक करके आप चाहें तो रीडिंग स्पीड को यहाँ पर इंप्रूव कर सकते हैं। यहाँ पर हमने इसको इंक्रीज कर दिया और इंक्रीज करने के बाद अब हम आपको प्ले करके दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा फास्टली रीड कर रहा है इसे। हम इसे वापस से कम करते हुए अब यहाँ पर आप इसके साउंड को भी चेंज कर सकते हैं। नीचे की तरफ क्लिक करके इसमें से आप किसी और साउंड को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट सुसैन को सेलेक्ट किया और उसके बाद हम यहाँ पर प्ले करते हैं।
The pictures, charts, and smart art.
तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पर रीड भी करवा सकते हैं। इसके बाद आप क्लोज immersive reader पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका डॉक्यूमेंट बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा जैसा ये पहले था। तो दोस्तों इस तरीके से आप view tab के immersive reader का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं।
जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन हमारा वर्टिकल है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर कुछ पैराग्राफ्स को इंसर्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर 25 पैराग्राफ्स को इंसर्ट कर लिया रैंड कमांड चला करके। इस पेज को अगर हमें स्क्रॉल करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको राइट साइड में स्क्रॉल बार दिखाई देगा। इसे पकड़ करके आप ऊपर की तरफ मूव कर सकते हैं, या तो फिर आप अपने माउस से स्क्रॉल को जैसे ही मूव करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका ये जो मैटर है वो यहाँ पर मूव होना स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप इसे स्लाइड बाय स्लाइड मूव करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसके बगल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, स्लाइड टू स्लाइड पर। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको दो पेजेस एक साथ दिखाई देंगे और उसके बाद जैसे आप यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो मैटर होगा वो इस तरीके से स्क्रॉल होना शुरू हो जाएगा, यानी साइड बाय साइड स्क्रॉल होना शुरू हो जाएगा। तो ये तो बहुत ही सिंपल ऑप्शन थे पेज मूवमेंट्स के। हम इसे वापस से वर्टिकल पर सेट करते हैं क्योंकि मोस्टली हम जो काम करते हैं वो वर्टिकल पर ही काम करते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ruler का। अब ये ruler का किस तरीके से यूज़ किया जाता है, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं, अपने मैटर को थोड़ा सा नीचे सेट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो स्केल दिखाई दे रहा है इसी को ruler कहा जाता है। अगर आप यहाँ से इसके टिक मार्क को हटा देते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ से ruler हट जाएगा और वापस से अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ruler रिप्रेजेंट हो जाएगा। तो ruler का किस तरीके से यूज़ किया जाता है चलिए जानते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप करते हैं फर्स्ट नेम। फर्स्ट नेम लिखने के बाद आप चाहते हैं आपका जो फर्स्ट नेम है वो यहाँ से थोड़ा सा गैप में आए, तो जितना भी आपको गैप चाहिए उतने गैपिंग में जाकर के आप यहाँ पर टैब लगा सकते हैं। तो टैब लगाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल आपको यहाँ पर स्केल पर जाना है और जहाँ पर भी आप टैब लगाना चाहते हैं वहाँ पर आपको सिंपल क्लिक कर देना है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर 5.5 पर यहाँ पर टैब लगाना चाहते हैं तो इस वाले पॉइंट पर आकर के हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं एक छोटा सा यहाँ पर आपको एरो दिखाई देगा जिसको लेफ्ट टैब कहा जाता है। अब ये लेफ्ट टैब क्या होता है और राइट टैब क्या होता है उसके बारे में हमने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना रखी है। जैसे हम इस टैब के ऊपर वापस से डबल क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। जैसे अभी हमने जो बेसिकली टैब लगाया था वो 5.5 सेंटीमीटर पर था जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके अलावा जितने भी टैब्स आप यहाँ पर लगाएंगे वो सभी टैब्स आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। इसी तरीके से यहाँ पर अलाइनमेंट्स की अगर हम बात करें तो अभी हमने जो टैब लगाया है वो लेफ्ट टैब लगाया हुआ है। अगर आप सेंटर टैब लगाना चाहें तो सेंटर टैब पर क्लिक करके आप यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारा ये जो टैब है वो सेंटर टैब में कन्वर्ट हो जाएगा। तो बेसिकली हमने टैब्स की एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है जिसके अंदर हमने इन सभी ऑप्शंस को कवर किया है। तो मैं आपको आई बटन पर इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से इसे देख सकते हैं, या तो फिर मैं लिंक के डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसका लिंक दे दूंगा, वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। हम यहाँ पर सिंपली कॉन्सेप्ट कवर करेंगे, यानी हम सिंपली आपको बताएंगे कि टैब का यूज क्या होता है। तो हम फिलहाल यहाँ पर लेफ्ट टैब को सेलेक्ट करते हुए ओके प्रेस कर रहे हैं। अब आपको सिंपली अपने कीबोर्ड से टैब बटन को प्रेस करना है। जैसे आप टैब बटन को प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो माउस का कर्सर होगा वो डायरेक्टली आपका 5.5 सेंटीमीटर पर यहाँ पर जंप कर जाएगा और उसके बाद आप यहाँ पर जो भी नाम लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप कर दिया मोहित।
और उसके बाद आप एंटर प्रेस कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर अपनी इंफॉर्मेशन फिल कर सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके से। अगर आप टैब को यहाँ पर हटाना चाहते हैं, आप नहीं चाहते कि इसके नीचे आपको कोई भी सीक्वेंस मेंटेन करना है, यानी नेक्स्ट लाइन पर आने के बाद आपको यहाँ पर टैब को पकड़ना है, क्लिक करके रखना है और राइट साइड में ले जा करके ड्रॉ करके खींच के छोड़ देना है। अब इससे होगा क्या, आपका यहाँ पर टैब हट चुका है और अब आप यहाँ पर सिंपली पैराग्राफ टाइप कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं gridlines की। gridlines पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सभी डॉक्यूमेंट में ये gridline इंसर्ट हो चुकी है। अब इसका किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है उसको बताने के लिए हम यहाँ पर कुछ स्पेस को इंक्रीज कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने इस पैराग्राफ के बीच में कुछ स्पेस को इंक्रीज कर लिया है और उसके बाद इंसर्ट टैब में जा करके हम यहाँ से किसी शेप को इंपोर्ट कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ से एक एलिप्स को सिलेक्ट किया और उसके बाद यहाँ से इसे इंसर्ट कर लिया। इंसर्ट करने के बाद हम इसकी डुप्लीकेट कॉपी कर लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर कंट्रोल डी प्रेस किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी एक और डुप्लीकेट कॉपी आ गई है और उसके बाद एक और बार कंट्रोल डी करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर और भी एक डुप्लीकेट कॉपी आ चुकी है। अब हम इसको किस तरीके से अलाइनमेंट देंगे तो उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करके मान लीजिए हम इसके लेफ्ट अलाइनमेंट में से एक बॉक्स को यहाँ पर छोड़ देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बॉक्स अभी यहाँ पर छूटा हुआ है। और उसके बाद अगर हम इस शेप को यहाँ पर चाहते हैं कि दो बॉक्स के बाद हमारा अलाइनमेंट हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने दो बॉक्स को छोड़ करके अब दूसरी शेप यहाँ पर रख दी है। इसी तरीके से इस वाले बॉक्स को भी, इसी तरीके से इस वाली शेप को भी हम यहाँ पर अलाइनमेंट दे सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये तीनों ही शेप बिल्कुल इक्वल पोजीशन में आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। अगर आप यहाँ पर gridline को हटा देते हैं तो आप देख सकते हैं हमारी जो शेप है उनके बीच का जो स्पेस है, जो अलाइनमेंट है, वो बिल्कुल इक्वल है। अगर हम यहाँ पर बिना gridline के इसको यहाँ पर शेप को रखते हैं तो हमें ये पता नहीं चलेगा कि इसके बीच में यहाँ पर कितना स्पेस है। इसी तरीके से आप अपनी जितनी भी शेप्स होंगी उसको टॉप से, बॉटम से, लेफ्ट से या राइट से अलाइनमेंट दे सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर फॉर्मेट शेप पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको अलाइन का एक ऑप्शन दिखाई देगा और सबसे नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रिड सेटिंग्स का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको कुछ और ग्रिड्स के ऑप्शन दिखाई देंगे। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर अलाइनमेंट ग्रिड्स को सेलेक्ट करते हैं और उसको जैसे हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं पेज गाइड्स, मार्जिन गाइड्स और पैराग्राफ गाइड्स का भी आपको ऑप्शन दिखाई देगा। यानी तीनों ही ऑप्शन पर ये वर्क करेगा। हम यहाँ पर इसे ओके करते हैं। अब इसका फायदा क्या होगा, जैसे मान लीजिए अगर हम अपनी शेप को यहाँ से लेफ्ट की तरफ लेकर जाते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रीन कलर में आपको एक अलाइनमेंट दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर इस शेप को हम राइट की तरफ लेकर जाएंगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं हमारा ये अलाइनमेंट आपको दिखाई देगा। इसी तरीके से अगर हम इसे सेंटर में लेकर आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये लाइन हमें सेंटर में भी रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ से आप अपने पैराग्राफ के पेजेस के हिसाब से भी अलाइनमेंट सेटअप कर सकते हैं विदाउट gridline. तो दोस्तों इस तरीके से आप इन gridlines का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो वह है navigation panel. Navigation panel पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखाई देगा हेडिंग्स। बेसिकली हमने इसके बारे में भी डिटेल वीडियो पहले बनाई हुई है, लेकिन मैं फटाफट इसमें भी आपको कवर कर देता हूँ कि इन सभी चीज़ों का यूज़ क्या होता है। पहले बात करते हैं हम लोग हेडिंग्स की। तो हेडिंग्स में जैसे मान लीजिए हमने यहाँ से किसी मैटर को कट किया और कट करने के बाद उसे सेलेक्ट करके होम टैब में जा करके इसे हेडिंग वन में कन्वर्ट कर दिया। जैसे हम इसे हेडिंग वन में कन्वर्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक एरो दिखाई देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो पूरा का पूरा पैराग्राफ आपको इसके अंदर कंप्रेस होता हुआ दिखाई देगा। इस पर जैसे आप वापस से क्लिक करेंगे तो पूरा का पूरा पैराग्राफ आपको यहाँ पर वापस से दिखाई दे जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको केवल हेडिंग्स दिखाई दे रही है। और अगर आप यहाँ पर और भी कोई हेडिंग्स क्रिएट करते हैं, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर सेलेक्ट करके इसको भी हेडिंग में कन्वर्ट कर दिया, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक और हेडिंग यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। और अगर आप इसे कंप्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं दोनों ही हेडिंग आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। जिस भी हेडिंग पर आपको जाना है उस हेडिंग पर आपको क्लिक करना है, डायरेक्टली आप उस हेडिंग पर यहाँ पर जंप कर जाएंगे। तो बेसिकली इसका इस्तेमाल किया जाता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स में जितनी भी हेडिंग्स हैं वो सारी हेडिंग्स आपको यहाँ पर एक साथ दिखाई देंगी। पेजेस पर अगर हम क्लिक करेंगे तो आपके पास जितने भी पेजेस होंगे, यानी आपके डॉक्यूमेंट के जितने भी पेजेस होंगे वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। इसके अलावा अगर आप डायरेक्टली वहां पर जंप करना चाहते हैं तो जैसे आप पेज नंबर पर क्लिक करेंगे सीधे आप उस पेज पर जंप कर जाएंगे। रिजल्ट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम टेक्स्ट, कमेंट्स या पिक्चर को आसानी से यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर हमने लिखा स्टाइल। जैसे हम यहाँ पर स्टाइल लिखेंगे तो आप देख सकते हैं स्टाइल से रिलेटेड हमारे पास जितने भी पैराग्राफ्स हैं वो सारे पैराग्राफ आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। जिस भी पैराग्राफ पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे डायरेक्टली ये हमें उसी पैराग्राफ पर लेकर चला जाएगा। इसके अलावा अगर आपने यहाँ पर कोई कमेंट्स यूज़ किया हुआ है, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर थीम को सेलेक्ट करके रिव्यू टैब में जाकर के किसी भी कमेंट्स का यहाँ पर इस्तेमाल कर लिया और यहाँ पर हमने लिख दिया कोई भी कमेंट्स, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर लिख दिया एक्सेल, और एक्सेल लिखने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने इस कमेंट में एक्सेल टाइप किया हुआ है। और अब आप कहीं पर भी रहें, अगर आप यहाँ पर एक्सेल टाइप कर देते हैं तो देख सकते हैं ये डायरेक्टली हमें उस कमेंट पर ले जाकर जंप करा देगा। तो इस तरीके से आप इस ऑप्शन की मदद से डायरेक्टली किसी भी ऑप्शन पर डायरेक्ट पहुंच सकते हैं। इसके बारे में भी हमने डिटेल वीडियो यहाँ पर बनाई हुई है, आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के इसे देख सकते हैं, या तो फिर मैं आपको आई बटन पर इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी इसे देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हम व्यू टैब के page movements और शो ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं zoom ब्लॉक की। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा zoom का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहले आप देख सकते हैं zoom के आपको परसेंटेज दिखाई दे रही है, यानी कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स को कितने परसेंट zoom करके देखना चाहते हैं, आप यहाँ पर केवल उसको टिक करेंगे और यहाँ पर ओके पे क्लिक करेंगे, उतना परसेंट आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पर zoom हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर page width है। page width को सिलेक्ट करके जैसे आप यहाँ पर ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं पेज का जो भी विथ होगा वो प्रॉपरली यहाँ पर लेफ्ट और राइट साइड से एडजस्ट हो जाएगा और प्रॉपरली आपको डॉक्यूमेंट दिखाई देगा। इसी तरीके से अगर आप इसके नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें टेक्स्ट विथ की, तो इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारा स्पेस यहाँ पर दिखाई दे रहा है और यहाँ पर भी स्पेस हमें दिखाई दे रहा है। अगर हम इसको सेलेक्ट करके ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये दोनों ही स्पेस आपके खत्म हो जाएंगे और आपका केवल डॉक्यूमेंट आपको प्रॉपर दिखाई देगा।
अगर आपका लेफ्ट और राइट मार्जिन में काफ़ी ज़्यादा स्पेस रहता है तो उस स्पेस को आप zoom करके आराम से डॉक्यूमेंट को रीड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें वोल पेज की, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो इसकी जो मिनिमम परसेंटेज होती है वो 43% के आसपास zoom करके आपको दिखाई देगा, लगभग इस तरीके से। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर मैनी पेजेस को सिलेक्ट करके यहाँ पर ओके करते हैं तो आपके जितने भी पेजेस डॉक्यूमेंट होंगे वो सारे आपको एक साथ यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर 100% पे क्लिक करेंगे तो 100% पे आपका डॉक्यूमेंट आपको इस तरीके से दिखाई देने वाला है। इसी तरीके से अगर हम बात करें one page की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सिंगल one page आपको दिखाई दे रहा है। multiple pages पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको multiple pages व्यू में आपको आपका डॉक्यूमेंट दिखाई देगा। इसी तरीके से अगर आप page width को सिलेक्ट करेंगे तो जैसा कि मैंने आपको इसी ऑप्शन में बताया था कि यहाँ पर page width के हिसाब से आपका डॉक्यूमेंट एडजस्ट हो जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट ब्लॉक की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट ब्लॉक है वो है विंडोज। विंडोज में सबसे पहला ऑप्शन है आपका न्यू विंडो। न्यू विंडो पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं उसकी डुप्लीकेट विंडो आपके सामने यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगी। इसी तरीके से एक ही डॉक्यूमेंट की आप जितनी भी डुप्लीकेट विंडो यहाँ पर बनाना चाहें आपको केवल इस पर क्लिक करना है, उसकी उतनी डुप्लीकेट विंडोज यहाँ पर अपने आप कॉपी होती चली जाएंगी। अब ये सारी विंडोज अगर आप एक साथ अरेंज करके देखना चाहते हैं तो आपको केवल नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, arrange all पर। जैसे आप arrange all पर क्लिक करेंगे तो आपकी जितनी भी विंडोज यहाँ पर होंगी वो सारी विंडोज आपको यहाँ पर एक साथ दिखाई दे जाएंगी। इसके बाद हम यहाँ पर इसे मैक्सिमाइज कर लेते हैं। मैक्सिमाइज करने के बाद आप देख सकते हैं आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो split विंडो। split विंडो का मतलब होता है कि आपका ये जो डॉक्यूमेंट है आप इसको दो भागों में विभाजित करके रीड करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए अभी हमारा जो पहला डॉक्यूमेंट है यहाँ पर आप देख सकते हैं पेज नंबर वन पे रेंट एग्रीमेंट लिखा हुआ है और नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो पेज नंबर दो पर इसकी टर्म्स एंड कंडीशंस लिखी हुई है। अब हम चाहते हैं कि पेज नंबर वन को और पेज नंबर दो को या पेज नंबर वन के साथ साथ हम पेज नंबर तीन पर जो भी कंडीशन लिखी है दोनों को एक साथ देखना चाहते हैं, तो उस सिचुएशन में या तो आपको यहाँ से स्क्रॉल करना पड़ेगा। स्क्रॉल करके आप पहले पेज नंबर वन का डॉक्यूमेंट देखेंगे और उसके बाद पेज नंबर तीन के या दो का आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट देख सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि दोनों ही दोनों डॉक्यूमेंट आपको एक साथ दिखाई दे तो उसके लिए आप यहाँ पर split विंडो को सिलेक्ट करेंगे। जैसे आप split विंडो पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका सेम डॉक्यूमेंट दो भागों में यहाँ पर विभाजित हो जाएगा। यानी आप देख सकते हैं आपको पेज नंबर वन यहाँ पर दिखाई दे रहा है और इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर स्क्रॉल करके पेज नंबर दो पर कोई भी डॉक्यूमेंट रीड करना चाहते हैं तो आप आसानी से दोनों ही डॉक्यूमेंट्स को एक साथ एक ही विंडो पर रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप रिमूव split पर क्लिक करेंगे तो आपका जो डॉक्यूमेंट था जो split हुआ था वो यहाँ से हट जाएगा। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है व्यू साइड बाय साइड। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके दोनों ही document side by side view में आपको दिखाई देंगे। यहाँ से भी आप इस डॉक्यूमेंट को रीड कर सकते हैं और यहाँ से भी इस डॉक्यूमेंट को रीड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एक डॉक्यूमेंट को यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो दूसरा डॉक्यूमेंट अपने आप यहाँ पर स्क्रॉल होता चला जाएगा। अगर आप किसी विंडो को यहाँ से बड़ा या छोटा कर लेते हैं और उसके बाद आप इसे वापस से रिसेट वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो ये वापस से आपकी उसी पोजीशन में एडजस्ट हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपका जो स्क्रॉल बटन है, अगर आप एक डॉक्यूमेंट को स्क्रॉल कर रहे हैं और, और दूसरा डॉक्यूमेंट यहाँ पर स्क्रॉल ना हो तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रॉलिंग का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है।
इस पर आपको सिंपल क्लिक कर देना होगा। इस पर जैसे आप क्लिक कर देंगे तो आप एक डॉक्यूमेंट को यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो दूसरा डॉक्यूमेंट यहाँ पर स्क्रॉल नहीं होगा। और इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्विच विंडो का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर से जिस विंडो को आप यहाँ पर ऊपर करना चाहते हैं, यानी ऊपर रखना चाहते हैं, रीड करना चाहते हैं, उस पर आपको सिंपल क्लिक कर देना है, वो डॉक्यूमेंट आपका यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप एमएस वर्ड के zoom टैब और विंडोज ब्लॉक का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। दोस्तों, एम एस ऑफिस का सबसे पावरफुल फीचर है macros. इसका बेसिकली इस्तेमाल किया जाता है कि आप किसी एक काम को अगर बार-बार रिपीट करते हैं तो उसमें आपका काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है और इसकी मदद से आप अपने उसी काम को रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसी काम को बार-बार करने में ये आपकी बहुत मदद करता है। आइए हम इसे एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर कुछ नाम लिखे हुए हैं और अब हम चाहते हैं कि जो भी हमने यहाँ पर नाम लिखा है उसके आगे हम यहाँ पर एक माइनस का सिंबल देना चाहते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करके नीचे की तरफ एक इस तरीके से लाइन क्रिएट करना चाहते हैं। अब यही काम हमें सभी नाम के साथ करना है और अगर हम ये काम सभी नाम के साथ करते हैं तो इसमें हमारा बहुत ज़्यादा समय लगने वाला है। अगर हमारे पास अभी तो ये 10-12 नाम है और अगर हमारे पास 100-150 नाम होते तो बहुत ज़्यादा टाइम हमारा इसमें खर्च होता। अब इस काम को हम macros की मदद से एक लूप बनाकर आसानी से कर सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे। सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि जहां से आप अपना माइक्रो स्टार्ट करेंगे, यानी जहां से आप अपना लूप स्टार्ट करेंगे, कर्सर आपका वहीं पर होना चाहिए। जैसे यानी अमित के हम सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर view tab में जाएंगे और view tab में जाने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है macros का एक फीचर। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे सेकंड नंबर पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा रिकॉर्ड macros का। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा और इसमें आप देख सकते हैं आपको macros का एक नाम मेंशन करना होगा। बाय डिफॉल्ट हम माइक्रो का नाम यही रहने देते हैं, आप चाहें तो अपने हिसाब से macros का कोई भी नाम रख सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक फीचर दिखाई देगा कीबोर्ड का। तो यहाँ पर हम कीबोर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर इसकी एक शॉर्टकट की भी क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि macros को बार-बार रन करने के लिए आपको view tab में जाकर macros फीचर में जाकर के बार-बार यहाँ पर क्लिक करने की जरूरत ना पड़े, तो इसके लिए आप यहाँ पर कीबोर्ड से एक शॉर्टकट की क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, जो भी आप यहाँ पर शॉर्टकट कीज क्रिएट करेंगे वो एमएस वर्ड में कहीं पर भी यूज ना होती हो। जैसे मान लीजिए अगर हम यहाँ पर कंट्रोल सी का यूज करते हैं तो कंट्रोल सी बेसिकली कॉपी की शॉर्टकट की होती है, तो इसलिए हम इस शॉर्टकट की को यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हम कंट्रोल सी का यहाँ पर यूज करते हैं तो हमारे एमएस वर्ड में कंट्रोल सी की जगह पर माइक्रो रन करना शुरू करेगा। इसलिए हम यहाँ पर एक ऐसी शॉर्टकट की रखेंगे जो एमएस वर्ड में यूज ना होती हो। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर control plus shift plus Q यहाँ पर क्लिक किया।
अपने कीबोर्ड से जैसे हम control plus shift plus Q दबाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी शॉर्टकट की शो हो जाएगी और नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा असाइन का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो माइक्रो है यानी माइक्रो वन की जो शॉर्टकट की है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगी। इसके बाद आप इसे यहाँ पर क्लोज कर देंगे। अब आप जैसे ही यहाँ पर इसे क्लोज करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सामने पुराने ज़माने की एक कैसेट आपको दिखाई देगी, यानी ये रिकॉर्डिंग का एक लोगो है। तो इससे ये पता चलेगा कि हमारा माइक्रो यहाँ पर रन कर रहा है। अब बेसिकली जो जो स्टेप हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे वो सभी स्टेप ये माइक्रो रिकॉर्ड करेगा। तो हम यहाँ पर सबसे पहले अपने कीबोर्ड से एंड की को प्रेस करते हैं। जैसे हम एंड की प्रेस करेंगे तो हमारा कर्सर ए से हट करके लास्ट टी पर जंप कर जाएगा, यानी अमित के सबसे लास्ट वाले पॉइंट पर यहाँ पर जंप कर जाएगा। अब इसके बाद हम यहाँ पर एक माइनस का डैश देते हैं और उसके बाद अपने कीबोर्ड से एंटर को प्रेस करते हैं। एंटर प्रेस करने के बाद हम शिफ्ट की मदद से माइनस का निशान दबाते हुए यहाँ से लाइन क्रिएट कर लेते हैं। इस लाइन को क्रिएट करने के बाद तो अब हमें यहाँ पर ध्यान देना है कि हमारा जो कर्सर होगा वो कमल की स्टार्टिंग में शो होना चाहिए, यानी कि हम यहाँ से एरो की मदद से नीचे आएंगे और अपने कीबोर्ड से होम बटन को प्रेस करेंगे ताकि हमारा जो कर्सर है वो कमल की शुरुआत में पहुंच जाए। अब आप देख सकते हैं हमने जहां से लूप को स्टार्ट किया था हमने वहीं पर लूप को ख़त्म करना है। यहाँ तक हमने इसकी रिकॉर्डिंग कर ली है। अब हमें रिकॉर्डिंग को स्टॉप करना है। उसके लिए हम यहाँ पर माइक्रोस पर वापस से जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें एक ऑप्शन दिखाई देगा स्टॉप रिकॉर्डिंग का। इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी रिकॉर्डिंग यहाँ पर स्टॉप हो चुकी है। अब इस काम को हम बार-बार रिपीट करना चाहते हैं, यानी हम इसी काम को सभी नामों के साथ चाहते हैं रिपीट करना, तो हमने जो शॉर्टकट की माइक्रोस की बनाई थी हम उसे यहाँ पर यूज़ करेंगे। हम अपने कीबोर्ड से प्रेस करते हैं कंट्रोल शिफ्ट और क्यू। हम जितनी बार control plus shift plus Q use करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे जितने भी नाम हैं उन सभी नाम के आगे यहाँ पर जो भी हमने स्टेप रिकॉर्ड किया था वो सभी स्टेप यहाँ पर रिपीट हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी काम को यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसे बार-बार इस्तेमाल करने के लिए माइक्रोस की मदद से उसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप कई सारे प्रैक्टिकल्स यहाँ पर कर सकते हैं माइक्रोस की मदद से। हमने आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से माइक्रोस को समझाया। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।